हेलो एवरीवन, मेरा नाम है शिवम। दोस्तों आज का ये वीडियो काफ़ी इम्पोर्टेंट है। दोस्तों ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है जो NEET exam 2020 को देने जा रहे हैं। दोस्तों जो NEET exam 2021 के लिए भी तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी ये वीडियो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको कुछ इम्पोर्टेंट Full form बताऊंगा जो NEET 2020 exam में पूछे जाने की बहुत ज़्यादा संभावना है। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं इम्पॉर्टेंट Full form के बारे में। तो दोस्तों नेक्स्ट स्लाइड आपके सामने आ चुका है। दोस्तों ये जो इम्पॉर्टेंट Full form है इसको मैंने NCERT class twelfth के चैप्टर नंबर फोर से लिया है। अब चलिए दोस्तों जानते हैं कुछ इम्पॉर्टेंट Full form के बारे में। दोस्तों पहला Full form जो आता है वो NCERT के Chapter 4 से आता है, उसका नाम है WHO. जी हाँ दोस्तों, आपको WHO का Full form पता होना चाहिए। WHO का Full form होता है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। क्या होता है? World health organisation. दोस्तों मैं आपको एक दो बार इसलिए बोल रहा हूँ कि अगर आप एक दो बार इन चीज़ों को सुनेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा याद हो जाएंगे, और आप वीडियो को पॉज करके भी बोल सकते हैं तो आपको इसी वीडियो में ही याद हो जाएंगे। नेक्स्ट Full form है दोस्तों STD। STD का क्या मतलब होता है? STD का मतलब होता है सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़। क्या होता है? Sexually transmitted disease. Okay, S का मतलब होता है सेक्सुअली, टी का मतलब है ट्रांसमिटेड और डी का मतलब होता है डिजीज। ओके, अब चलिए दोस्तों नेक्स्ट स्लाइड को देखते हैं। नेक्स्ट स्लाइड आपके सामने आने वाला है। तो दोस्तों नेक्स्ट स्लाइड आपके सामने आ चुका है। दोस्तों नेक्स्ट स्लाइड में कई सारे इंपॉर्टेंट Full form है, जिसमें से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है CDRI। दोस्तों इस से एग्जाम में क्वेश्चन कई बार पूछे गए हैं। CDRI का क्या Full form होता है? CDRI का Full form होता है सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट। क्या होता है? Central drug research institute. और दोस्तों आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं, जो हमारा सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट है वो है हमारे लखनऊ में। जी हाँ दोस्तों, सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट हमारा कहाँ पर है? लखनऊ में है। तो दोस्तों इससे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आपको ये याद रखना है और इसका Full form भी याद रखना है। दोस्तों नेक्स्ट Full form है ये MMR। जी हाँ दोस्तों, MMR का क्या मतलब होता है? MMR का मतलब होता है मैटरनल मोर्टिलिटी रेट। क्या होता है? Maternal mortality rate. Next full form है दोस्तों IMR। जी हाँ दोस्तों, नेक्स्ट Full form क्या है? IMR। IMR का क्या मतलब होता है? IMR का मतलब होता है इन्फांट मोर्टेलिटी रेट। क्या होता है? Infant mortality rate.
नेक्स्ट Full form है दोस्तों RCH program. क्या है? RCH program. RCH program क्या है? इसका Full form दोस्तों, इसका Full form है reproductive and child health care programme. RCH program का क्या Full form होता है? Reproductive and child health care programme. तो दोस्तों अगर आप इसको दो तीन बार बोलते हैं तो आपको याद हो जाता है। नेक्स्ट Full form है दोस्तों IUDs। नेक्स्ट Full form क्या है? IUDs। IUDs का Full form क्या होता है? इंट्रा यूटेराइन डिवाइसेस। क्या होता है? Intra uterine devices. चलिए दोस्तों नेक्स्ट स्लाइड को देखते हैं। जो नेक्स्ट स्लाइड है उसमें कई सारे इंपॉर्टेंट Full form दिए हैं। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट Full form है वो है MTP. क्या है? MTP. MTP का Full form होता है मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी। क्या होता है? Medical termination of pregnancy. चलिए दोस्तों नेक्स्ट Full form पे बात करते हैं। नेक्स्ट Full form है ART. ART क्या है? ART. ART का Full form क्या होता है? Assisted reproductive techniques. Assisted reproductive techniques. अब चलिए दोस्तों नेक्स्ट Full form पे बात करते हैं। नेक्स्ट Full form है हमारा ZIFT. क्या है? ZIFT. ZIFT का Full form क्या होता है? जाइगोट इंट्रा फैलोपियन ट्रांसफर। क्या होता है? Zygote intra fallopian transfer. दोस्तों ये सारे जो Full form है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में आ सकते हैं। आपको चार ऑप्शन दे देगा, ZIFT, IUT, ICSI ऐसे करके दे देगा और उसका Full form दे देगा, तो आपका मैचिंग से प्रश्न बन सकता है। तो दोस्तों आप इस Full form को NEET 2020 अगर एग्जाम देने जा रहे हैं तो इसको ज़रूर याद करके जाइएगा और इस वीडियो को ज़रूर देखिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए लोगों को, ताकि जो NEET exam 2020 देने जा रहे हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा साबित हो। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट Full form पे बात करते हैं। नेक्स्ट Full form है IUT। IUT का Full form है इंट्रा यूटेराइन ट्रांसफ़र। IUT का क्या Full form होता है? IUT का Full form होता है इंट्रा यूटेराइन ट्रांसफ़र। ओके, चलिए दोस्तों नेक्स्ट Full form पे बात करते हैं। नेक्स्ट Full form है ZIFT. क्या है? ZIFT, जी आई एफ टी। ध्यान से देखिए दोस्तों, यहाँ पर जी आई एफ टी है और यहाँ पर जेड आई एफ टी है, केवल एक वर्ड का अंतर है। तो आपको ये एक वर्ड का अंतर पता होना चाहिए। यहाँ पर था जाइगोट इंट्रा फैलोपियन ट्रांसफर और यहाँ पर क्या है? ZIFT का full form gamete intra fallopian transfer. तो दोस्तों इसका आपको जो बेसिक डिफरेंस है ये पता होना चाहिए। अब चलिए दोस्तों नेक्स्ट Full form पे बात करते हैं। नेक्स्ट Full form है ICSI। ICSI का जो Full form होता है वो होता है इंट्रा साइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन। क्या होता है? Intra cytoplasmic sperm injection. अब दोस्तों चलिए नेक्स्ट स्लाइड को देखते हैं। नेक्स्ट स्लाइड काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों ये वो इम्पॉर्टेंट स्लाइड है। तो दोस्तों इसमें सबसे पहले जो आता है वो आता है PIDs। जी हाँ दोस्तों, इससे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। PIDs का क्या Full form होता है? PIDs का Full form होता है पेल्विक इन्फ्लामेटरी डिजीज। क्या होता है? Pelvic inflammatory disease. और दोस्तों नेक्स्ट जो Full form है वो है IUI का। इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है इंट्रा यूटेराइन इंसेमिनेशन। क्या होता है? Intra uterine insemination. तो दोस्तों ये वो इम्पोर्टेंट Full form है जो NEET exam 2020 में पूछे जा सकते हैं। दोस्तों ध्यान से देखिए, IUI का Full form है इंट्रा यूटेराइन इंसेमिनेशन, लेकिन मैंने आपको IUT का Full form बताया है। उसका क्या Full form है? उसका Full form है इंट्रा यूटेराइन ट्रांसफर। तो दोस्तों IUT और IUI के बीच जो बेसिक डिफरेंस है आपको पता होना चाहिए। IUI का क्या Full form है? IUI का Full form है इंट्रा यूटेराइन इंसेमिनेशन और IUT का जो Full form है वो है इंट्रा यूटेराइन ट्रांसफर। और दोस्तों मैंने आपको बताया था IUDs। IUDs का क्या Full form है? IUDs का Full form है इंट्रा यूटेराइन डिवाइसेस। तो दोस्तों आपको IUDs, IUT और IUI के बीच बेसिक डिफरेंस पता होना चाहिए। तो दोस्तों ये था इम्पॉर्टेंट Full form जो आपके NEET exam 2020 में पूछा जा सकता है। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चलिए।